अर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बताने जा रहा हूँ बजरंग पुनिया को जान से मारने की धमकी मिली है विदेशी नमबर से WhatsApp मेसेज आया हाली में Congress में शामिल हूए बजरंग पुनिया Message में Congress छोड़ने की धमकी दी गई है और जान से मारने की धमकी मिली है ये बड़ी अपडेट, बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूँ बजरंग पुनिया, बहलवान उनको जान से मारने की धमकी मिली है विदेशी नमबर से WhatsApp पर मेसेज आया था हाली में Congress जोइन किया था हमने खबर देखाई थी, ये तस्वीरे भी उस वक्त की चल रही है जब बजरंग पुनिया शामिल हो रहे थे Congress में Congress में शामिल हुए है बजरंग पुनिया मैसेज में Congress छोड़ने की धमकी दी गई है और जान से मारने की धमकी दी गई है वेदेशी नंबर से WhatsApp पर मेसेज आया है ये पूरा मामला हम आपको बता रहे है बजरंग पुनिया को जान से मारने की धमकी मिली है वेदेशी नंबर से WhatsApp मेसेज आया है इस पर पुलिस अधिकारी का क्या कहना है वो मैं आपको सुनाते है तो इसको यही बार के नंबर से दमकी ब्रा मेसेज प्राप्त हुआ है उसकी शिकायत ले ली है जिस पर पुलिस की कारवाई जारी तो सोनीबत पुलिस के प्रवक्ता रविंद्र उन्होंने बताया अब सचिन जो है मेरे सायोगी फोन लाइन पर जुड़ गए है सजिन ये धमकी बरा जो मेसेज है कब आया था और कहां से आया था क्या कुछ ट्रेस हो पाया है जी दिखिए इसकी जो टाइम लाइन है वो तो बजरंग पुनिया ने जो है श्कायत में दर्द कराई होगी पुलिस में उसकी डिटेल जो है वो अभी तक पब्लिक नहीं की है मैं बड़्ताथ कि जिए ऐसायग है आज दर्थ कराई गये है तो अनिस्की तब सेहीं आज पछले क्ल ही बजरंग पुनिया को यह वर्ट्ट्स पर मिला होगा पर सबसे बड़ी बात यह है कि श्यक्तार बजद्रंग टुनिया चांग्रेट में शामिल हुए है। जो है अब विनेश और वजरंग के जो है कॉंग्रेस में कामिल होने के बाद जो है स्टेज हुई है ठीक है एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की